एक फूक्य एक शत्रा महिने तिहाड जेल के सीख्चों में बंद रहने के बाद आज माने सरोच चेनियाले ने दिल्ली के सिक्षा क्रांती के जनक मनिस सुदिया जी को बेल दिया है वैसे सुप्रिम कोर्ट से बहुत सारे लोगों को जमानते मिलती रही है लेकिन पूरी दिल्ली और पूरा देश जो सिक्षा क्रांती के रूप में एक उमीद के रूप में मनिस सुदिया जी को जानता है पहचानता है और उनसे उमीद लगाए बैठा था 17 महीने की दिल्ली और देश के लोगों की जो तपस्या थी जो दुआ थी जो आसिरवाद था आज वो फलित हुआ है आज वो पूरा हुआ है और इसने एक बात का संदेश साप तोर पर दिया है कोई भी तानासाही कितनी भी थाकतवर हो सकती है लेकिन उसकी तानासाही अनंत काल तक नहीं चल सकती तानासाही की भी सीमा है सत्रा महिने दिल्ली के उन बच्चों ने जिनके लिए एक नई उम्मीद एक नया सपना गढ़ा मनी सिसो दिया ने उन परिवारों को बच्चों को IIT में मेडिकल में सेलेक्ट करवा करके एक नई राह दिखाई दिल्ली के अंदर सरकारी स्कूलों के रेजल्ट प्राइवेट स्कूलों से ज्यादा लाकरके यह साबित किया कि जब पूरा देश ये बात मान चुका था कि सरकारी सिक्षा में कोई परिवर्टर नहीं हो सकता और एक एक दिन गिना जा रहा था कि किस दिन देश के सभी सरकारी स्कूलों में ताले लगेंगे और प्राइवेट स्कूलों में ही बच्चों का भुष सुरक्षित रह सकता है उस मिथख को तोड़ा मनिस्ति सुदिया ने अर्विन केजरिवाल जी के नित्रित्व में सरकार ने जिस तरह से काम किया किवल बादा नहीं किया सपने को हकीकत में बदल करके एक देश को एक नई उम्मीद दी उस उम्मीद को कुचलने के लिए सडियंत्र करके बिना तथ्य के बिना सबूत के जिस तरह से 17 महीने मनिज सिसोधिया जी को जेल में रखा गया वो इस बात का सबूत है कि भारती जनता पार्टी और भारती जनता पार्टी की केंदर की सरकार देश के मानने प्रधार मंत्रे इस देश के अंदर सिक्षा में बदलाओ की उम्मीद की जो राह है उसे कुछलना चाहते थे देर हो सकती है अधेर नहीं है दुनिया में और इसलिए आज हम सब लोग इस बात के लिए तहे दिल से धन्यवाद करना चाहते हैं सुप्रीम कोट का निश्चित रुप से इस बात का मलाल सब को है कि बिना एक तक आज तक एक सबूत नहीं मिला सत्रा महीने CVI और ED ने दिल्ली के उपमुक्च मंतरी को जेल में रखा और धिकार है इसी एजन्सी पर जिसको आज तक एक सबूत नहीं मिला चवणनी का सत्रा महीने उस व्यक्ति को आपने जेल में रखा हमें नयाय मिला है लेकिन इस बात का अफसोस है कि देर से मिला है इस बात का अफसोस है कि जो बिल उनको एक साल पहले मिल जानी चाहिए थी नियाई प्रक्रिया में डिले की वज़ा से आज 17 महीने बाद वो बिल मिली है इस बात को ले करके दिल्ली के लोगों को मलाल है लेकिन देर आए खुसी ले करके आज सुप्रिम कोर्ट का फैसला आया है मैं डिल्ली के लोगों को और देश के लोगों को बढ़ाई देना चाहता हूँ कि किवल उप मुख्यमंत्री नहीं जल्दी भारती जनता पार्टी का जो सडियंत्र है जिस तरह से ट्राइल कोर्ट में जमानत मिलने के बाद सुप्रिम कोर्ट से जमानत मिलने के बाद EDI की जमानत मिलने के बाद CBI का जिस तरह से सडियंत्र के फंदा डाला गया है वो भी तूटेगा जल्दी अर्विन केजरिवाल जी दिल्ली के मुख्यमंत्री भी बाहर आएंगे हमारे सतेन जैन भी बाहर और निश्चित रूप से ये मनीश सुधिया जी की जमानत उसके पहले संजे सिंग जी की जमानत और आगामे दिनों में जल्दी सभी नेताओं की जमानत इस बात का प्रमाण है कि ताना साही कितनी भी ताका तोरो सकती है लेकिन उसका अंत जरूर होगा मैं संजे जी से चाहूँगा कि अपने बात मनीश सुधिया जी की जमानत जोरदार तमाचा है ताना साही के उपर हिटलर साही के उपर और मोधी सरकार के जुल्म के उपर सत्रा महीने आपने एक ऐसे विक्ति को जेल में रखा जिसके खिलाब एक सबूत नहीं था एक रुपए की पैसे की बरामदगी नहीं हुई कोई जमीन जाइदात का कागज नहीं मिला गाओं खोड डाला, बैंक खोड डाला, घर खोड डाला कहीं कुछ नहीं मिला लेकिन E.D. वाले, C.B.I. वाले तारीक पे तारीक पे तारीक तारीक पे तारीक 17 महीने आपने सिर्फ और सिर्फ एक प्रयास किया मनिश्रि सौधिया कैसे जेल में रहें आज माननी ये सरवोच्च नियायले का फैसला नियाय विवस्था की जीत है लोकतंत्र की जीत है और दिल्ली और देश के लोगों की भाउनाओं की जीत है पूरा देश ये मानता है कि सिख्षा के छेत्र में अद्भूत और अनुकरन ही ये काम मनिश से सौधिया ने किया और आपने ऐसे वेक्ती को पकड़के जेल में डाल दिया पूरा देश से मानता है कि अरविंद केजरिवाल के नित्रत में दिल्ली के अंदर सिक्षा, स्वास्त, बिजली, पानी, माताओं बेहनों के लिए बसकी यात्रा, बुजर्गों की तीर्थ यात्रा, अनुकरनी ये काम करके दिखाया केजरिवाल जी की सरकार ने, आपने केजरिवाल को पकल के जेल में डाल दिया। मोहला क्लीनिक का मॉडल, जो पूरे दुनिया में प्रचारित हुआ, आपने सतेन जैन को पकल के जेल में डाल दिया। मैं संसद में इस सरकार के ब्रस्टाचार के खिलाप आवाज उठाता था, मुझे पकल के छे महीने जेल में रखा। तो मकसद जाच करना नहीं है, मकसद है विपक्ष के लोगों को पकड़ पकड़ के जेल में डालना। मैं प्रधान मंत्री जी से पूछना चाहता हूँ, मनीस सिसौदिया की जिन्दगी के जो सत्रा महीने बरबाद हुए, उसका हिसाब कौन देगा। मनीस सिसौदिया की पत्नी, उनके बच्चे, उनके परिवार ने जो मानसिक प्रतारना जेली, उसका जवाब कौन देगा। दिल्ली के लाखों बच्चे, जो एक ऐसे अच्छे सिक्षा मंत्री की प्रयासों से वंचित रह गए, उसका हिसाब कौन देगा। अपनी दुर्भावना और द्वैस की राजनीती के कारण, आपने सत्रा महीने से मनीस सिसौदिया को जेल में रखा था, उनको सुप्रिम कोर्ट से जमानत मिली है, अर्विंद केजरिवाल के मामले में, तो कई गुना आप आगे चले गए, ईडी कोर्ट ने जमानत दे दी, बगेर और्डर की कापी के नियाए पालिका के इतिहास में पहली बार रिहाई पे आपकी एडी ने जाकर रोक लगवा दी, और जबर दस्ती नया मामला सी बी आई का बनाके केजरिवाल जी को आप में जेल में रखा है, अब भी जरा से भी शर्म है, जरा से भी सर्म है प्र का नयायाले में बिरोत करना बंद करें, आपके पास कोई सबूत ही नहीं है, ना एक रुपए केजरिवाल जी कहां से मिला, ना सतेन जैन जी कहां से मिला, ना मनिस्टी सौधिया जी कहां से मिला, मैं अपने केस के बारे में बोल नहीं सकता, कोटने रोका है, क्या कर रही है आपकी जाच एजिंसियां और जहां पैसा निकला उसमें कोई कारवाई नहीं करते हैं साथ करोन रुपए की रिश्वत मैं फिर दोरा रहा हूं भारती जनता पार्टी ने शराब घोटाले किये हैं और भारती जनता पार्टी ने 60 करोन रुपए की रिश्वत सरचन रेड़ी से लिए है उनके नेताओं से कोई पूस्ता चुई एलेक्टोरल बॉंड का सीधा पैसा पकड़ा गया बीजेपी के पास उसके बाद उसकी रिहाई हुई है तो भारती जनता पार्टी इस देश की सबसे भ्रस्ट बेईमान एलेक्टोरल बॉंड के जरिये रिश्वत खाने वाली घोसित पार्टी है आम आदमी पार्टी ने हमेशा इमानदारी और सच्चाई के रास्ते पर चलने का काम किया है अर्विंद केजरिवाल, मनिस्स सौधिया, सतेन जैन जिनको भी जेल में रखा गया सिर्फ और सिर्फ दुर्भावना और बदले की राजनीती के कारण भारती जनता पार्टी वो पार्टी है जो घ्रणा, नफरत, द्वैस, जगड़े, लड़ाई, दंगे, फसाद इसमें यकीन रखती है उसको किसी का विकास नहीं करना है, उसको देश को आगे लेके नहीं जाना है मैं फिर दोर आ रहा हूँ, मनिस्टी सौदिया के इस जमानत से पूरे देश के लोगों में, आम आदमी पार्टी के कारकरताओं में, जबरदस्त उत्सा है और आने वाले चुनाओं में भी, इसका बहुत बड़ा फायदा आम आदमी पार्टी को मिलेगा जल्दी हमारे नेता और पार्टी के मुख्या अरविंद केजरिवाल जी बाहर आएंगे, सतेन जैन जी भी बाहर आएंगे, ये राजनीती नफरत वाली थोड़े दिन तो चल सकती है, लेकिन इसको इस देश के लोग, दिल्ली के लोग पराजित करेंगे सौरब भाई नमस्कार सातियों, आज देश की सबसे बड़ी आदालत की डवल बेंच ने, जिसमें जस्टिस गवई और जस्टिस केवी विश्वनाथन थे, उन्होंने एक लेंडमार्क फैसला दिया और ये फैसला ना सिर्फ मनीश शिशोदिया जी के लिए, बलकि तमाम उन पॉलिटिकल प्रिजनर्स के लिए मील का पत्थर साबित होगा, जो बिना किसी सबूत, गवा, प्यमेले, प्रिवेंशन आफ मनी लॉंडरिंग एक्ट के काले कानून के तहर, जेल के अंदर सड़ रहे हैं, कोट ने कुछ बड़ी बातें अपने फैसले में कही हैं, जो मुझे लगता है, पूरे देश के लिए, खास तोर पे वो जो टीवी बहस के अंदर चलता है, उसके लिए एक रौशनी देने का काम करेगी, नमबर एक, कोट ने कहा, बेल इस राइट, जेल इस एक्स आप उसको जेल में रखे, वो एक अपवाद है, एक्सेप्शन है, और यहाँ पर यह मामला इसलिए साबित होता है, बिना किसी कानून के, बिना किसी सुबूत के, बिना किसी गवा के, 17 महीने तक मनिश शोद्याजी जेल में हैं, कानून यह कहता है कि आप मुकदमा सबूत रखे, गवार रखे, दोशी साबित कीजिए, कन्विक्शन हो, सेंटेंस कराइए, पांच साल का नहीं है, आप दस साल की सेंटेंसिंग कराइए, आप जेल में रखे, आपका स्वागत है, मगर जहाँ पे आपने ट्रायल ही नहीं शुरू की, साबित कुछ नहीं हु हुआ, वहाँ पे आप किसी को सत्रा महीने कैसे जेल में रख सकते हैं, कोट ने कहा कि आज देश में स्नेक्स एंड लेडर, साब सीड़ी का खेल चल रहा है, आदमी लोर कोट में जाता है, जमानत के लिए इंतजार करता है, मैटर रिजर्व हो जाता है, इंतजार करता है, फिर हाई कोट में जाते हैं, सुनवाई होती है, रिजर्व होता है, इंतजार होता है, डिस्मिस, फिर आप सुप्रीम कोट जाते हैं, फिर वापिस, यह साब सीड़ी का खेल आज केंदर सरकार ने देश में चलाया हुआ है, इस मामले में सितंबर में केंदर सरकार और उसक साल हो गया ट्राइल शुरू भी नहीं हुआ है यह बात कोट ने कही जब ट्राइल शुरू ही नहीं हुआ है ऐसे मामले में जिसमें हजारों 80,000 से ज़्यादा दस्तावेज हैं 200,500 लोगों से ज़्यादा गवाह है 468 गवाह हैं ऐसे में ट्राइल को तो 10 साल लगेंगे तो क्या 10 साल आप किसी को बिना कुछ साबित करें जिल में रख सकते हैं यह तो होई नहीं सकता कोट ने एक महत्वपूर्बाद की लोवर जुडिशरी के बारे में ट्राइल कोर्ट और हाई कोर्ट के बारे में कि जब सुप्रीम कोर्ट ने साफ तोर पे कह दिया कि 6 से 8 महीने के अंदर ट्राइल खत्म ना हो तो इनकी जो जमानत है उसको कंसिडर किया जाए उसके बावजूद लो समले जो हैं पेंडिंग जारे सुप्रीम कोट के उपर जो है इसका दबाव बन रहा है जो की गलत है एक और बात सुप्रीम कोट ने कही जब सुप्रीम कोट उठ रहा था तो अभिशेक मनु सिंग्वी जी ने मुस्कुरा के कहा थेंक्यू मेलॉड छे तारिक को मामला रिजर्व हुआ नौ तारिक को आपने सुना दिया स्पीडी पैसला आया और जस्टिस गवई ने मुस्कुरा के कहा इट इस अ मैटर ऑफ सम्वन्स पर्सनल लिबर्टी कि एवरीडे काउंट्स कितनी बड़ी बात देश के सबसे बड़ी अदालत ने कहीं कि जहां बेल का मामला है एक एक दिन एक बेगुना जिसके ओपर गुना साबित नहीं हुआ वो जेल में है उसकी पर्सनल लिबर्टी है जो हमारे कॉंस्टिटिउशन के अंदर आर्टिक कोट नहीं समझते जहां पर मेटर्स को खास तौर बेल के मैटर्स को रिजर्व करके हफ़तों तक कोट उसके ओपर बैट जाती है महीनों तक बैट जाती है बेल केमामले में यह एक बहुत बड़ी टिपनी है हमारे चुडिशीयल सिस्टम पर हाई कोट और ट्राइल कोट क इसके चा रहे हैं बेल नहीं दे रहे हैं सब फैसले सुप्रीम कोट की पास जाके लंबित हो रहे हैं और अंतता सुप्रीम कोट को बेल देनी पड़ रही है एक और विशे जो बहुत जरूरी है वो यह है केंदर सरकार ने आखरी में भी ये कोशिश की कि मनिश शोदिया जी जब रहा हो रहे हैं तो उनके उपर कुछ बेल की कंडिशन्स लगा दी जाएं जैसे मनिये मुख्य मंत्री जी के उपर लगाई गई थी मगर कोट ने बात बिलकुल साफ की और यह बहुत बहुत जाहिर सी बात है एक आदमी अगर कोई भी काम करता था कोई बिजनस करता थ नौकरी करता था अगर आप उसको बेल पर बार जोड रहे हैं तो क्या फिर बंद कर देगा वह अपना काम बंद कर देगा वह घर में बैठ जाएगा ऐसा कैसे कर सकते हो आप कोट ने कहा कि जो वो कर रहे थे उसके उपर उनके उपर कोई बंदिश नहीं है कोई कंडिशन नहीं है सिर्फ सोमवार को और व्रिश्पतवार को उनको ठाने में जाके हाजरी लगा के बताना है कि मैं उपलब्द हूं ऐसे लोग चाहे वो संजे सिंग हूं चाहे वो मनीश शिशोदिया हूं इनको ट्राइल के चलते जेल में रखना सीधा सीधा नयाए क्यों जेल में का सिर्फ एक कारण है कि आप कहीं ट्राइल से भाग ना जाएं मगर मनीश जी जैसे लोग संजे सिंग जी जैसे लोग जिनकी रूट से सोसाइटी में जो चुने हुए विधायक हैं मंत्री हैं सांसद हैं वो कैसे ट्राइल से भाग जाएंगे तो कोई मतलब नहीं बनता कि उनको समय सिर्फ जादा आप जेल में रखें और जहां तक सबूतों के साथ टेंपरिंग की बात है उस पर भी कोट ने साफ किया जितने भी सबूत ED ने रखे हैं जिनक किनार करते हुए सुप्रीम कोट ने उनको जमानत दी है राश्ट्री सच्ची बंकर्ज गुपता जी सभी बातें हो चुकी लेकिन आज ये सचमुच पूरे देश के लिए पूरी दिल्ली की जनता के लिए पार्टी के सभी कारेकर्ताओं के लिए एक बहुत बड़ी उमीद जगी है ये विश्वास जगा है कि जिन सपनों के साथ अर्विन जी ने इस पार्टी का गठन किया था जिन सपनों को पूरा करने के लिए इस देश की जनता उनकी तरफ आस लगाए बैठी है उनमें देर हो सकती है लेकिन उस सपने जरूर पूरे होंगे देश के हर बच्चे के लिए अच्छी सिक्षा का सपना हर वृद्ध माता पिता के लिए अच्छी दवाई अच्छी स्वास सेवा का सपना साफ पानी का सपना बिजली का सपना महिलाओं की सुरक्षा का सपना ये सारे सपने जो दिल्ली की जन्ता ने देखे थे और पिछले कुछ महीनों में या मैं कहूं जैसा सब ने कहा 17 महीनों से जो व्यथा चल रही थी, जो दुविधा चल रही थी जो लोगों के मस्तिश्क में परिशानिया थी मेरा मानना है कि आज के माननीय सुप्रिम कोर्ड के जज्जमेंट से उन से थोड़ा संशय दूर होगा, लोगों में उम्मीदे बढ़ेंगी और पूरे देशवाशियों से, पूरे दिल्ली की जन्ता से हमारा यही कहना है कि हिम्मत नहीं हारिएगा, विश्वाश रखिएगा आपका सपना जरूर पुरा होगा, जैहिंद सभी बाते हमारे सारे वरिश्टनेताओं में कह दी है मैं स्रीफ इतना कहना चाहता हूँ कि भारतिय जंता पार्टी के कारियाले में बैट कर लिखी गई एक साजिश आज सब के सामने आ चुकी है ये एक तथा कतित शराब घोटाला जो भारतिय जंता पार्टी के कारियाले में बैट कर लिखा गया था आज उसका सच जंता के सामने है मैं पूरी दिल्ली की तरफ से पूरे देश की जंता की तरफ से माने सुप्रीम कोड का धन्यवाद करना चाहता हूँ आज हम सारे लोग अपने नेता मनीश सोदिया जी के स्वागत की तयारी कर रहे है पूरी दिल्ली और पूरा देश उनके स्वागत की तयारी कर रहा है और बहुत ही जल्द हमारे नेता और दिल्ली के लोग पिरमिकमंत्री आदरीय अर्विंद केजरिवाल जी और सतेंदर जैन जी भी जेल की सलाकों से बाहर होंगे एक बार पुना आप सब को बहुत बहुत बदाईए देखे पहले जेल से बाहर आएंगे आगे कैसे क्या करना है वो नेड़ने जब होगा तो आपको जानकारी देंगे अभी तो हम सब के लिए ये बहुत खुसी का छण है उनके परिवार के लिए एक एक पार्टी के कारकरता के लिए तो हम जेल से वो रिहा हों उनके स्वागत की तैयारी में देखे ऐसा है कि भाजपाईयों की हालत वही है कि चित भी मेरी पड़ भी मेरी अगर जमानत नहीं मिल रही थी तो चीक चीक के चिलाते थे मिली संजे सिंग को जमानत मिली सिसोधिया को जमानत मिली केजरिवाल को जमानत आप लोग ही अपने चैनल पर दिखाते थे जमानत मिल गई तो कहते हैं सिर्फ जमानत ही तो मिली है कल को बरी हो जाएंगे तो कहेंगे कि सिर्फ बरी ही तो हो गए सत्रा महीने मात्र रहना ही तो पड़ा जब मोदी जी जैसे ताना सा है तो रहना पड़ेगा मुकद में लिखवाने पड़ेंगे अगर अमिस्सा है तो लाठियां खानी पड़ेंगी तो भाजबाई ये कहना चाहते है देश के सर्वोच न्याया लेने 17 महीने के बाद तमान तत्यों को देखने के बाद एक जमानत दी है और आपको मालू है कि पीमेले के मामले में जमानत मिलने का मतलब होता है जज को संतुस ठोना पड़ता है सारे सबूतों और तत्यों पर कि इस पर केस नहीं बनता तो मैं सिर्फ ये पूछना चाहता हूँ कि अगर जमानत मिल जाए तो कहते हैं सिर्फ जमानत ही मिली है कल को बरी हो जाएंगे कहेंगे सिर्फ बरी ही तो हुए है काट लिया सत्रा महीने तो क्या फरक पड़ता है तो भाजपाईयों के लिए मैंने सुबा भी बोला था मैं फिर कह रहा हूँ एक गरदन काटो योजना इनको बनानी चाहिए और कुछ गैंग तयार करें राजनीतिक पार्टी तो है नहीं गुंडों का गैंग है तो इन गुंडों के गैंग को इनको एक डल अपने डल के अंदर एक समू तयार करना चाहिए जो विपक्ष के नेताओं को पकल पकल के कहीं मारें कहीं पीटें कहीं उनकी हत्या करें कहीं उनका गरदन काटें उससे शायद इनको संतुस्ती मिलेगी अभी भी बेशद में देखिया बेल मिल गई तो सिर्फ बेल ही तो मिली है मजाग बना रखा है एक आदमी को आपने सत्रा मही ने जेल में रख दिया बेल मिल रही तो कहरें सिर्फ बेल ही तो मिली है जितने चोर और बेइमान पूरे देश के हैं जिनकी अंतर रास्टी ये ख्याती है ब्रस्टाचार में सब आज मोदी जी के साथ खड़ें सब के सब एक एक करके महारास्टा से लेके और आसाम तक कल अभी मैंने क्छोला पार्लिमेंट के भ्यस्त नफुलत द्वैस और जगडा लडाने वाली पाटी का नाम है भारती जनता पाटी